अब जिडावा में भी उपलब्ध हैं अंतराश्टी स्तर की चिकितसा सिवाएं जैपूर के नौग इंपीरियल हॉस्पिटल के विशेशग्यों द्वारा जहां आपको मिलेगी 3D तकनीक द्वारा घुटनों की सरजरी और मोटापे से परिशान पेशन्स के लिए बैरियाट कमेंट बॉक्स में यह ज़रू है कि फोटो जो है कैसी आ रही है वीडियो कैसा आ रहा है क्योंकि काफी अच्छा मुझे लग रहा है यहां पर खड़ा होकर और आप फसल देख रहे हैं बिल्कुल हरी फसल है और फूल भी लगए हैं आप देखे रहे हैं वीडियो के साथ म तो मुझे लगता है कि फोटो जो कम से कम अच्छे आ रही होगा आज तो हमेसा नहीं आती लेकर आज तो आई ही होगा बिल्कुल ये जो वो वसल है इसको किसान अपने बच्चों की तरह इसे पालता पोस्ता है बड़ी करता है आज वही किसान जो है इन बच्चों की वज़े से या यू कहेंगे कि उपर वाले बगवान की वज़े से या यू कहेंगे कि जो बागेशवर्द हम सरकार की जैब ओर रहे हैं उन भगवान की वज़े से वो भी रूट चुके हैं बिल्कुल हनवान जी है वो भी इनकी सारों से रूट चुके हैं और सरकार का तो कहना ही क्या सरकार तो इन्हें केवल आसवसन देती है वो जब चाहिए होते हैं अब आजएगी बिल्कुल इनके पास दो-चार मेहनों बाद में बतार देता हूँ कि इन्हीं के पास हाथ जोड़ते हैं निताएंगे कि हमें वोट देजी है हमें जिताई है हम ऐसे करेंगे वैसे करेंगे ये कर देंगे वो कर देंगे लेकिन आज इनकी सुनने वाला कोई नहीं है बिल्कुल कभी चिडावा उप्खन का रहे ले तो कभी जूझनू करेक्टर के पास कभी कहा तो कभी कहा बिजारे किसानों लोग भाई है हमारे ही बड़े बुज़र्ग है वो पहुंच रहे हैं अपनी मांग लेकर मौज़ा मिले कम से कम सही मिले और समय पर मिले तो इनके लिए काफी अच्छा होगा बिल्कुल मैं और अपने तो चैनल है उसकी मांग कहा तक जाती है ये तो मुझे नहीं पता उसके आवाज कहा तक जाती है ये तो मुझे नहीं पता लेकिन इस वक्त अपनलोग उपराश्ट्रक्ति जगदीद दंखर के पैतरक गाउं की ठाना के अंदर मोजूद है सभी जगा यही हालात है मैं किसी एक व्यक्ति को दोस्त नहीं दे रहा किसी एक परसन को दोस्त नहीं दे रहा सभी के लिए यह आज जो है एक बड़ा ही चिंतनी विशह है अगर इनकी कोई नहीं सुनेगा तो हमारे अंदाताओं की कोई नहीं सुनेगा तो आप लोग हम लोग खाएंगे क्या फिर इनका मान सम्मान जितना हमें करना चाहिए उतना ही फोजी भाईयों करते हैं हम लोग उतना ही इनका भी करना चाहिए आज एक फोजी भाई कोई सहीद होता है उनकी सम्मान जातर निकलते हैं तो हजारों की संक्या में हम वहां पहुंच आते हैं सम्मान जातरा सामिल होने के लिए उन्हें सैलिट करने के लिए अंदाताओ की कौन सुनेगा कैसी सुनोंगे आप लोग बिल्कुल वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सेर कीजेगा और वीडियो के अंतिक बने रहेगा दोस्तों समुश्या तो गंबीर है ही मैं आपको बतारे हैं कि कल और चड़ावा ही क्या पूरे जुझनों जिले के अंदर आसपास के छेतर के अंदर सभी किसान परिशान है इस पाले की वज़ए से पाले ने जो फसलों नुकसान दिया है वो यू कहुआ कि 100% ही नुकसान है बिल्कुल आप लोग देखे रहे हैं कि इस वक्त अपने लोग यह सुभाई लगवग 6 बुजे का समय है आप बिल्कुल ऐसा ही समझ रहे हों क्योंकि अभी ऐसा मोसम है तो यह समझे कि जब लोग रात को खेतों में पानी देते हैं तब कैसा क्या मोसम भावाए व्लकुल ठर्ड़ फञता करते हैं और अक्ट भया हैं कुछ आना काम करते इसमें ७ं इसके इंदर कोई जाना नहीं कई फशल बेलकुल साफ है और शूक्तिदार ही है तो आपने तो खेत में ट्रेक्टर भी चला दिया अधर पंद्रा भिजा के अंदर सिर्शम ने मिट्टी के अंदर मिला दिया कि उसके अंदर कुछ था भी नहीं इसलिए उसको क्या करें तो प ख़िए उसके बंदर कुछ हुई निए उसे पंद्रा भिगा में मटी मिला दिया और अब क्या होगा इसका इसके होगा घरेगा क्या नहीं करेंगी क्या पूछ वाह कहां से लाइंगें किसान मरता मरने तो उनको अपना टेम पे बोर्ट से वो लिया काम खलाश है गरीब का कोई सथी नहीं है हमारा किसान एक बोला आधमी होता है बिल्कुल बोला हो इसको कोई चीज करनी का नोलेज नहीं है उसके साथ आकर अबना बोर्ट लिया आफ वोता दो अब बोर्ट देते हो तब आप लोग यह दिवा क्योंग लगा देकिए वह हमें किसी सरकार हमारे को अफ्यादी हमारे को आप आ लेकिन जब टाइम निकल जाता है तो हमारी कोई सुड़ाइब तो आलत ही खराब है रात को बारा बारा बजे तक हमारी बिजली पूरी होती है आदमियों के आज एंडरेट पुजिंट किसान है वेमार है बिल्कुल लेकिन उसके कोई यह नहीं है लेकिन आप तो उस गाम से हो जहांके एक वेक्ति जो है जगदीब धन्फड़ वो पुराष्टपती है लेकिन करें क्या करें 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 क्या करें क्या करें गवर्मेंट करें बोबनेंगी सब्सक्राइब करें करें लेकिन राष्टान सरकार करें लोगों कोई लेंड नहीं नहीं को देते हैं जो खातेदारी की जमीन है यह हमारे गाओं की सब्सक्राइब करें लोगों किसान परिवार से हूं रात को जब फसल में पानी देते हैं काफी मेहनत करनी पड़ती है वसल को बच्चों की तरह सीचना पड़ता है उसके बाद वाला भी नहीं सुन रहा है नेचे वाला भी कोई सुन रहा है तो फसल का इस वक्त जो पाला गिरा है उससे काफी देखने को मिल रहा है और किसानों के रोस भी काफी है लेकिन अब जो है 2030 के विदानसवा चुनाओ नजदिक आ रहे हैं तो सरकार को भी इसे ध्यान देना चाहिए कम से कम चुनाओ के वक्त तो इन किसान भायों की सुनने ही चाहिए उनको बिल्कुल और भी किसान लोग हमारे साथ हैं उनसे बात्सित करते हैं वीडियो के अंतर ज किसान के बहुत कमजोर आलत हो गई है तो दोस्तों सरसो की फसल तो है उसमें नुक्सान ही है और इसके साथ ही जो इसके बाजू में जो फसल जो आप लोग देख रहे हैं एक बड़ी अच्छी पिच्चर आ रही होगी बड़ा अच्छा वीडियो भी आ रहा होगा तो मैं कैबरा में परकास देरे देरे आगे आते रही है आप और यह जो की फसल है यह भी पूरी तरह से नश्ट हो चुकी है बिलकुल किसानबाई भी हमारे साथ जाबर मौजूद है उनसे बासित करते हैं यह जो कुछ ही को नहीं है ब और किसान नहीं कर सकता आप जब उस्ताबर में वाले हैं कुछ नहीं है इनके अंदर कुछ नहीं है अनित्य लोग आपके पास आएंगे वोट मांगने के लिए वोत मांगने के लिए इसान को दो बना और काम वहां आरी है कि फूट डालो लाजगरो वह कर रहे हैं बाजर घरीा नहीं है है इनको तो सोशन करना है गरीब को गरीब रखना है कि वह आगे नहीं आ जाए बिल्कुम है अभी क्या करियागा इसमें आएंसी में उन बच्चों का क्या हाल होगा जिनके पीछे दस दस बच्चे हैं वो क्या खाएंगे उनकी है कोई परिवार का बहर पॉसन है वह किस तरह जल से जल उच्चित गिरदावरी जो है वह करवाई जाए 100% फसल नुक्सान हो जल से जल इनको मौज़त दिराने की कोशिश तो कम से कम वह भी करें तो अभी के लिए देखते हैं से लिगर टाइम्स के साथ